आज की Wireshark की इस न्यू वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से आप Wireshark का इस्तेमाल करते हुए आप किसी भी एक network में अगर प्लेन टेक्स्ट पासवर्ड ट्रांसफ़र हो रहे हैं, या फिर हम कह सकते हैं अगर किसी भी एक network में अगर कोई भी network protocols का इस्तेमाल करता है, जैसे कि टेलनेट है, एफटीपी है, या फिर वो अगर एक अनइनक्रिप्टेड वेबसाइट पर लॉगिन करता है लाइक एचटीटीपी, तो किस तरीके से हम उसके जो पासवर्ड्स हैं उसको हम क्लियर टेक्स्ट में देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम Wireshark में इसी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो मेरा नाम है राहुल कुमार और आप देख रहे हैं masters in IT. Video को एंड तक ज़रूर देखेगा दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें मैंने इसमें बताई हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। सबसे पहले ओपन कर लेते हैं अपना टर्मिनल। टर्मिनल को ओपन करने के साथ ही मैं आपको बता देता हूँ आज हम इस्तेमाल करने वाले हैं हमारा दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम जो है मेटास्प्लॉइटेबल। आपने इसकी पहले की वीडियोस में देखा होगा जहाँ पे मैंने एम एस एफ एडमिन से लॉगिन करता हूँ मैं मेटास्प्लॉइटेबल में इस पे वर्क करने के लिए। तो सेम प्रोसेस हम आज भी अप्लाई करेंगे। तो हमारा पहला ऑपरेटिंग सिस्टम है काली लिनक्स और दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे पास आज है मेटास्प्लॉइटेबल। सो आज काली लिनक्स पे हम इंस्टॉल करने वाले हैं Wireshark. तो आज हम काली लिनक्स पे ओपन करते हैं Wireshark एंड जो मेटास्प्लॉइटेबल होगा वो होगा हमारा एक विक्टिम का ऑपरेटिंग सिस्टम। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं इसका फॉन्ट साइज़ बड़ा कर लेता हूँ, सुडो लिख के Wireshark को मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास Wireshark ओपन हो चुका है। अब सबसे पहले मुझे उस इंटरफेस को सिलेक्ट करना है जिस पे मुझे वर्क करना है। So in this scenario I am going to work on E T S zero. So double click on E T S zero and when you open Wireshark the whole capturing will be started as soon as you start your connection. So सबसे पहले हमको क्या करना रहेगा, यहाँ पे जो हमारे पास किसी भी तरह का हमको यहाँ पे कनेक्शन को स्टार्ट करना रहेगा। अब सबसे पहले हम एक टर्मिनल ओपन करते हैं। अब सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको एफटीपी के लॉगिन क्रेडेंशियल्स को देखना है या फिर किसी भी एक ऐसे प्रोटोकॉल को देखना है जहाँ पे आपको एक अनइनक्रिप्टेड ट्रैफिक जा रहा है, तो यहाँ पे सबसे पहले फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे, अ, जो मेरा मेटास्प्लॉइटेबल है मैं उस पर लॉगिन करके दिखाता हूँ आपको एफटीपी के थ्रू। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ एफटीपी और जो मेरा टारगेट है मैं उसका यहाँ पे आईपी एड्रेस लिखता हूँ। तो मेरे टारगेट का आईपी एड्रेस है one ninety two one sixty eight one fifty four dot one twenty eight. मैं एंटर प्रेस करता हूँ। नेम में यहाँ पे मैं लिखता हूँ एम एस एफ एडमिन, password में M S F admin, enter press करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं यहाँ पे एफटीपी के थ्रू मेरे जो मेटास्प्लॉइटेबल मशीन है उसमें मैं लॉगिन कर चुका हूँ। लेकिन सिनेरियो ये है कि अगर मैं यही प्रोसेस एक नेटवर्क एनवायरनमेंट में करता, एक security पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता होना चाहिए कि आपका कंपनी का नेटवर्क कैसे सिक्योर रह सकता है। तो यहाँ पे हमको सेलेक्ट करना है एफटीपी। अब मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था डिस्प्ले filter और कैप्चर filter के बारे में। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ एफटीपी और एंटर मैं प्रेस करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे एफटीपी लिख के एंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक रिक्वेस्ट यहाँ पे हमको नज़र आ रही है, एक पास रिक्वेस्ट है और एक यूज़र रिक्वेस्ट है। यूज़र रिक्वेस्ट में आप यहाँ पे एम एस एफ एडमिन आपको यूज़र नेम देखने के लिए मिल रहा होगा और पासवर्ड यहाँ पे आपको एम एस एफ एडमिन देखने के लिए मिल रहा होगा। और, और उसके बाद यहाँ पे एक आपको कोड देखने के लिए मिलता है टू थर्टी लॉगिन सक्सेसफुल।
So this is how it works, जहाँ पे आपको यूज़र नेम एंड पासवर्ड देखने के लिए मिल जाता है। इसीलिए कहा जाता है किसी भी एक सिक्योर इन्वायरमेंट में अगर आप इस तरीके के protocols का इस्तेमाल करते हैं जो कि सिक्योर नहीं है, वहाँ पे आपको इस तरह की vulnerabilities का फ़ायदा उठा के हैकर्स आपके network में हैक कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं अगर आप टेलनेट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो सेम प्रोसेस हम करेंगे। हम यहाँ पे जाते हैं एंड यहाँ पे मैं इससे एग्जिट करता हूँ और मैं यहाँ पे टेलनेट लिखूँगा और जो मेरा टारगेट है मैं उसका आईपी एड्रेस यहाँ पे लिखता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे टेलनेट का यूज़र नेम देता हूँ एंड पासवर्ड देता हूँ और यहाँ पे मेरा टेलनेट के थ्रू टारगेट पे एक्सेस कर लिया है। एल एस करता हूँ तो यहाँ पे आपको मेरी पूरी डायरेक्टरी जो है मेटास्प्लॉइटेबल की वो यहाँ पे नज़र आ जाएगी। As you can see here, this is the whole directory of my target operating system, which is our Metasploitable. So let's go to Wireshark and अब आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको स्टैटिस्टिक पे जाना है एंड आपको यहाँ पे कन्वर्जेशंस पे जाना है। कन्वर्जेशन पे जाने के बाद आपको क्लिक करना है टीसीपी पे। टीसीपी पे क्लिक करने के बाद अगर आप यहाँ पे फॉलो टीसीपी स्ट्रीम पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको नज़र आता है जो आपको एफटीपी का जो हमने अभी लॉगिन करा था उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। User name M S F admin, password M S F admin. तो अभी मैं इसको यहाँ पे क्लियर करता हूँ। सेम प्रोसेस हम टेलनेट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जो उसका filter है मैं इसको यहाँ पे क्लियर करता हूँ। filter को क्लियर करने के बाद अगर मैं यहाँ पे आपको यहाँ पे लिखता हूँ टेलनेट, एंटर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे आपको टेलनेट के भी पैकेट नज़र आ रहे होंगे जो मैंने अभी यहाँ पे ट्रांसमिट किया है। तो यहाँ पे आपको स्टैटिस्टिक पे जाना है, देन आपको क्लिक करना है कन्वर्जेशन। कन्वर्जेशन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टीसीपी पे जाना है। टीसीपी पे जाने के बाद आपको यहाँ पे पूरा कन्वर्सेशन नज़र आता है जो कि टीसीपी प्रोटोकॉल के अंडर हो रहा होता है। आपको क्लिक करना है फॉलो स्ट्रीम पे। फॉलो स्ट्रीम पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे मेरा मेटास्प्लॉइटेबल का लॉगिन और पासवर्ड यहाँ पे नज़र आ रहा है। लेकिन अगर आप इसको थोड़ा ध्यान से देखते हो, मैं इसको जूम करता हूँ तो यहाँ पे आपको यूज़र में आपको एक जो फॉन्ट है वो डबल डबल नज़र आ रहे होंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपको two user, two U alphabet, two S, two E और टू आर, इसका मतलब क्या है? यानी कि जो यू अल्फ़ाबेट है अगर आपको रेड में नज़र आ रहा है, इसका मतलब जितने भी आपको ऐसे अल्फ़ाबेट्स हैं जो कि यू में नज़र आ रहे हैं, ये वो अल्फ़ाबेट्स हैं, ये वो डेटा है जो कि क्लाइंट साइड से गया है, और जो ब्लू में नज़र आ रहा है वो है जो सर्वर साइड से रिसीव हुआ है। तो यानी कि अगर हम इसको सेपरेट करते हैं क्लाइंट साइड के डेटा को तो आपको नज़र आएगा कि जो पासवर्ड है, सॉरी जो यूज़र नेम है वो यूज़र है और पासवर्ड भी यूज़र है। तो कुछ इस तरीके से हम जो पासवर्ड को हम क्लियर टेक्स्ट में देख सकते हैं। इसी तरीके से हम बात करते हैं एच टी टी पी की। लेकिन इसी तरीके से आपको बता सकता हूँ कि अगर हम एच टी टी पी की बात तो हम कर रहे हैं, लेकिन अगर मैं एच टी टी पी एस की बात करते हैं which is more secure than H T T P, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ कि एच टी टी पी एस की, वहाँ पे जो H T T P S protocol होता, होता है वो यूज़ करता है एस एस एल और टी एल एस का, जिस जिस वजह से हमारे पास जो M I T M attacks होते हैं, यानी कि man in the middle attacks होते हैं, वो होने से बचते हैं, क्योंकि वो हमारे जो डेटा को इनक्रिप्ट कर देता है, एक ऐसे फॉर्मेट में चेंज कर देता है विच इज़ नॉन रीडेबल और अनरीडेबल। तो हम करेंगे क्या, नेक्स्ट वीडियोस में आपको बताऊंगा किस तरीके से हम एच टी टी पी एस के भी ट्रैफिक को मैनिपुलेट करने का ट्राई कर सकते हैं। वो वाला वीडियो देखना है तो प्लीज़ कमेंट करके बताना, we want next part on this topic. Okay, so फिलहाल मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप एच टी टी पी की बात करते हैं तो वो हम किस तरीके से देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा filter है उसको मैं क्लियर करता हूँ। मैं यहाँ पे जाता हूँ और मैं ब्राउज़र को ओपन करता हूँ और एक एच टी टी पी की वेबसाइट लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे गया एंड मैंने यहाँ पे एक्वानेटिक्स पे मैं लॉगिन कर लेता हूँ। साइन अप पे जाएंगे और मैं यूज़र नेम में यहाँ पे लिखता हूँ टेस्ट, पासवर्ड में टेस्ट, एंटर प्रेस करते हैं। सो मैं यहाँ पे थोड़ा गलत पासवर्ड टाइप किया है, मैं वापस से करता हूँ टेस्ट टेस्ट। ओके, सो यहाँ पे हमारा लॉगिन सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आपको क्लिक करना है एच टी टी पी पे, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको नज़र आएगा लॉगिन। ये मेरा पहला लॉगिन है जो मैंने गलत टाइप करा था और ये मेरा दूसरा लॉगिन आ रहा है। तो अगर मैं आपको इस वाले पे दिखाता हूँ, राइट क्लिक करना है, फॉलो पे जाना है और यहाँ पे आपको दो तरह की स्ट्रीम नज़र आती है, टी सी पी स्ट्रीम और H T T P stream. T C P stream का मतलब होता है कोई भी ऐसा प्रोटोकॉल जो कि टी सी पी का इस्तेमाल करता है, तो वहाँ पे आपको टी सी पी स्ट्रीम में जाके उस प्रोटोकॉल की इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाती है। तो हम टी सी पी स्ट्रीम में जाते हैं और यहाँ पे अगर हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पे आपको नज़र आएगा जो मेरा यूज़र नेम एंड पासवर्ड मैंने टेस्ट किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैंने पहले पासवर्ड टाइप किया था वो था यूज़र नेम टेस्ट और पासवर्ड टी एस टी। तो मैंने टी ई एस टी लिखना था, by mistake I have written T S T. तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, जो मैंने इवन जो मैंने गलत पासवर्ड भी टाइप किया था वो भी आपको पासवर्ड यहाँ पे नज़र आ रहा होगा। If you are using a complex password still आपका पासवर्ड हैक हो सकता है। एंड अगर आप एक H T T P S website का इस्तेमाल करते हो तब उसमें क्या प्रॉब्लम आ सकती है मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ये एक प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट था जहाँ पे मैंने आपको बताया किस तरीके से अगर आप किसी सिक्योर वेबसाइट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिक्योर protocols का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो किस तरीके से आपका जो पासवर्ड है वो क्लियर टेक्स्ट में देखा जा सकता है। I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। और अगर आपको वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो, क्योंकि यूट्यूब स्टैटिस्टिक्स बताता है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते ज़्यादातर लोग, सिर्फ वीडियो देख के छोड़ देते हैं। तो एटलीस्ट एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो अगर ये चैनल आपके लाइफ में, आपके करियर में थोड़ी सी भी एडवांटेज आपको प्रोवाइड करता है तो। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लाइक करना है तो आप लाइक भी करके बता सकते हैं कमेंट में कि आपको वीडियो अच्छी क्यों नहीं लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.